इस्रेली सेना ने डंके की चोट पर कह दिया है कि जैसे ही सीसफार खत्म होगा वो गाजा पट्टी और विस्ट बैंक में दस गुना तेजी से अमला करेगा लेकिन इतनी बड़ी धमकी देने के बाद नेतन याहू को फोरन एसास हुआ है कि उसने बहुत भारी गलती कर दी है और इस गलती का फायदा इरान उठा सकता है इस्रेल को मिटा देंगे हमास और इरान चार दिन का सीज फायर क्या इस्रेल पर भारी पर रहा है दुनिया भर के वार एक्सपोर्ट्स का साफ कहना है कि चार दिन के सीज फायर में हमास को जबरदस्थ हमले करने के लिए फिर से ऑक्सिजन मिल गई है खबरे तो यहां तका रही है कि रूस के वेगनर गुरुप के कमांडर और लड़ा के भारी हथियारों के साथ हमास के कमांड सेंटर में पहुँच चुके हैं जबकि चीन ने इस दोरान हमास की सुरंगों में ऐसे खुफिया नेटवाक बना दिये हैं जो इस्रैली टैंकों और पैदल सेना के लिए काल साबित होंगे जबकि दूसरी तरफ हीरान ने हमास को नई तरह की सैकडों में साइलें लंबी दूरी के रॉकेर और भारी हथियारों की एक बहुत बड़ी खेप गाजा पहुचाती है दावा तो यहां तक किया गया है कि हीरान ने अरब और मुस्लिम देशों को साफ साफ कह दिया है कि हम सीजफायर की आड में इस्रेल के खूनी गुनाहों को रत्ती भर माफ नहीं करेंगे और इस्रेल पर साथ अक्टूबर जैसे दरजनों भी शनहमले होंगे इस वक्त इस्रेल के डिर लाग सैने को राट सो टैंक घाजा पट्टे वेस्ट बैंक में मौजूद है खबरें तो यहां तका रही है कि इस्रेल ने सीजफायर पूरा होने से पहले ही हमास के ओपर जबरदस्थ हमले शुरू कर दिये हैं ताकि हमास साथ अक्टूबर जैसा हमला इजरेल पर ना कर सके जबकि दूसरी तरफ हमास, हेजबुल्ला और हूथी मिलकर इजरेल पर हमले कर रहे हैं। इजरेल के वजूद से जोड़ गया है। तो अकला नमबर बाखी देशों का होगा। बैनमीन नेतन्याहू ने ये भी लिखा है कि हमास ने साथ अक्टूबर को जिस तरह आतंत मचाया वो हमें दिखाता है कि अच्छा भविश्य तभी संभौ है। तो सब ये दुनिया इन जंगलियों के खिलाफ लड़ेगी। नेधन्याहू ने अलर्ट करते हुए ये भी लिखा है कि कुछ लोगों को लगता है कि हम आराम से अपनी जिंदगी में रहेंगे और बुराई खत्म हो जाएगी। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जब कि दूसरी तरफ इसरेल की नेतन्याहू सरकार पर अंतराश्रिय दवाव बढ़ता जा रहा है कि वो अपने हमले बंद करें, जंग को रोकें। लेकिन इधर जंग को अंजाम तक पहुचाने का जुनून इसरेल पर बहुत भारी पड़ रहा है। जब कि दूसरी तरफ इरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई ने इसरेल को धम की दे दी है। कि इरान घाजा में गिराए गए इसरेल के एक एक बम और लाशों का पूरा हिसाब इसरेल से लेगा। और इसरेल को घाजा में खून खराबे की कीमत चुकानी पड़ेगी। देखिए इरान के सुप्रीम लीडर ने क्या कहा है। इरानी सर्वोचनेता अली खामनेई ने एक्सपर एक पोस्ट में इसरेल को घाजा युद्ध पर चितावनी दी है। अली खामनेई ने लिखा है कि घाजा पट्टी में आईडियेफ के हमले पर तगड़ा जवाब जरूर मिलेगा। खामनेई ने लिखा है कि घाजा में इसरेल की भीशर बंबारी उस करारी हार के भरबाई नहीं कर पाएगी जिस करारी हार का सामना इसरेल को साथ अक्टूबर को करना पड़ा था इरानी सर्वोच नेधा अली खामनेई ने दावे के साथ लिखा है कि इस्रेल अमेरिका के समर्थन के बिना कुछ भी नहीं है और कुछी दिनों में इस्रेल चुप होने को मजबूर हो जाएगा इस्रेल की हार पर नेतन्याहू का कॉबूल नाम हा अगर हम आखणों के हिसाब से देखें तो इस्रेल में उत्तरी घाजा से 11 लाक लोगों को जबरन दक्षुनी घाजा की तरफ भागने को मजबूर कर दिया है जबकि उत्तरी घाजा में मौजूद 35 में से 25 अस्पता इस्रेली हमले में तबाह हो चुके है वहीं 44 हजार के करीब उत्तरी घाजा की इमार्थों को इस्रेल ने मिसाइल और वम धमाकों से उड़ा दिया है जबकि सबादो लाख के करीब इमार्थें अब रहने लायक नहीं बची है लगभग 10,000 हमास लड़ाके अब तक इस्रेली सेना मारने का दावा कर चुके है लेकिन जबरदस्त प्रिशब में चार दिन का सीज फायर इस्रेल की देड़ महीने की रहनक और जीत पर पानी फिर रही है इसलिए इस्रेली सेना के टॉप कमांडरों ने कहना शुरू कर दिया है कि सीज फायर के दौरान इस्रेली सेना भीशन हमले की जबरदस्त तयारियां कर रही है इस्रेली सेना के प्रवक्ता रियर एद्मिरल डैनियल हगारी ने साफ साफ कहा कि हम सीज़ पार में हमास पर फीशा हम लेकितलियार इमजबे अजरेल को मितादेंगे, हमास और इराग बमालच यमी अफूगा, चाहल यसलीम अपार्खुट वेता हैर्खुट वेता हमुखनोत लशलबי המलखमा अबाइम कुछो चाहल मुखनीं मुद्रूखीं बेखुल अजिरोत, हमदिनियोत शेलान ब्रूरा, निफाल कनेगट को लियूम लिमदिनत इसराइल अब सवाल उरता है, कि अगर इस्राइल सीज़ फायर के दोरान भील, लगातार तीज हमले कर रहा है, तो फिर हमास क्या कर रहा है इसराइल के रक्षा विभार के अधिकारियों को लगता है, कि घाजा में हमास का चीफ याया सिन्वार दक्षणी घाजा पट्टी में मानुई संकट का फायदा उठाने की कोशिश में है इस रणनीती के तहत खान योनस का लादेन कहा जाने वाला याया सिन्वार इसराइली रक्षापनों पर इतना अंतराश्य दबाव डालना चाहता है, कि आगे अपने अभियान को तेज ना कर सके खान योनसी सिन्वार का मुख्ष कमाइन सेंटर है माना जा रहा है कि दबाव में इसराइली सीन्वार अपिक्षा प्रित सीमित ऑपरेशन के लिए तयार हो सकती है जिससे हमास को कोई खास नुकसान नहीं होगा इसराइली अपसरों का मानना है कि सिन्वार युद्ध विराम के बाद जमीनी अभियानों को भिर से शुरू करने में देरी करानी की योचना बनाने में जोर शोर से जुटा है आप कुछ पॉइंट से समझ लीजिए हमास का लादें या या सिन्वार उत्तरी गाजा के बचा है दक्षनी गाजा को बचाने पर अब क्यों जोर दे रहा है सीज़ फायर की वज़े से खान योनुस या राफा को निशाना बनाने की बचा है इसरेली सेना नुसेरा अल भुरायस और दीर अल बलाह जैसे इलाफों पर ही सीमिक हमले कर पा रही है इसरेली सेना दक्षनी गाजा के गैर मान्मी अक्षित्रों में सीमिक अवियान चलाने को मजबूर हो रही है इसका नुक्सा आइडिय तो ये हुरा है कि हमास इसरेल के भीशन हमलों से बच रहा है और हमास का लादे याया सिन्पा एक बच्षिर से दक्षनी गाजा में हमास की सैन्य टाकत को मजबूर करने में चुटा है इसरेल को मिटा देंगे हमास और इराग का नच्ट एक आइड इसरे गुट्रें लोाम्लों आइसरेन को बादेडिया इसरे लियुимо療न को में सецरेल कора झाल इसरेशना पर इसरे årनिंगा हमलों ये ताया लियु 놀ा होता बाताई हमास Drewout Cinnamon इसरे इसना उippersड़ा हमलों इसरेशना है वाल अमल फिलस्तिनी से जंग कर रही है हमास के इस खुफिया युद्ध में इस्रेली सेना के एक पसी में छोड़ा दिने चार दिन के सीज़ फायर के बाद जब दूबारा से इस्रेली सेना गाजा शहर और उत्तरी गाजा के बेहत अंदरोनी हिस्सों पर हमला करेगा पुरसूद्वाट हमास और जब जब दाधा थकन ले इस्रेली सेना पर जजरो करेगा लेकं इस्रेली सेना इबीदा मागरही पसीज़ फायर किबाद हमास काथ अख़त मापूरी तरसे होगा अगबים אחרי כל מה שצריך לעקוב אחרי בחירי हमास ब'עזה ובכל מקום בעולם जब हमास का दावा है कि इस्रेल सेना युद वेराम को तोड रही है और हमास पर हमले कर रही है हमास के इस दावे में दम नजराता है क्योंकि इस्रेली सेना का दावा है कि पिछले 10 गंटे की भीशन जंग में हमास के दरजनों लड़ाके बारे गए है आईडियफ के मुक्ष पैदल सेना एकाईव में से एक है नाखल ब्रिगट के सैनिकों ने उत्तरी गाजा के पश्चिब में जबालिया पर भीशन हमला किया जबालिया में आउट पोस्ट 17 पर आईडियफ में हमास लड़ाकों को मार तर पपचा कर दिया है अईडिया